कहते हैं ग्रीफ इज़ वेरी पर्सनल यानी कि जब किसी का इंतकाल होता है, किसी की डेथ होती है तो उसका जो दुख होता है वो किसी भी परिवार के लिए एक बहुत ही बड़ा पर्सनल लॉस के साथ साथ एक पर्सनल दुख होता है। लेकिन मीडिया की हरकतें ऐसी होती जा रही हैं कि उस दुख का भी मजाक बनाकर रख दिया है। कभी अपने हिसाब से कुछ भी स्टेटमेंट्स रिलीज़ कर देना on the behalf of grieving family तो कभी पुरानी पिक्चर्स को लाकर इस तरीके से एडिट कर देना। कभी मम्मी की आंखों में इस तरीके से आंसू को एडिट करके इस तरीके के स्टेटमेंट्स सामने ले आना तो कभी परिवारजनों की तरफ से, गर्लफ्रेंड की तरफ से या फिर जो उनकी फ्रेंड थी उनकी तरफ से इस तरीके के स्टेटमेंट्स को रिलीज़ करना, उनकी इस तरीके से पिक्चर्स एडिट कर देना। Are we even human enough? In channels के नाम मैंने कोशिश की है कि आपको ना दिखाऊं because this is very disgusting and we being media really condemn this. Shehnaaz Kaur Gill, Sidharth की पूरी फैमिली अभी किस दुख से गुजर रही है शायद हम लोग उसका आंकलन भी नहीं कर सकते हैं, लेकिन लगातार इस तरीके के थंबनेल्स हर रोज़ मुझे अपने यूट्यूब हैंडल पर देखने को मिलते हैं and this breaks my heart. यहाँ पर देखिए किस तरीके से Shehnaaz Gill no more latest shocking news, इस तरह की न्यूज़ भी वायरल की जा रही हैं। इसके नाम पर व्यूज़ लिए जा रहे हैं, पैसे कमाए जा रहे हैं। क्या हम लोगों के अंदर ह्यूमैनिटी इतनी मर चुकी है कि किसी के इतने बड़े लॉस के ऊपर हम लोग इस तरीके से न्यूज़ बनाकर, इस तरीके से फूहड़ एडिट्स डालकर पैसे कमाएं? क्या मीडिया के कोई एथिक्स नहीं रह गए हैं? क्या जर्नलिज्म के कोई एथिक्स नहीं रह गए हैं? Are we stooping to this level for money? ये तो अब आप ही के लिए सवाल है जो पोर्टल्स इस तरीके के पिक्चर्स और थंबनेल्स को डाल के व्यूअर्स को अट्रैक्ट कर रहे हैं। आप सभी लोगों का इस पर क्या रिएक्शन है? मैं स्तब्ध हूँ, बहुत दुखी हूँ। आप सभी लोगों का रिएक्शन जानना चाहती हूँ। लिखिएगा कमेंट सेक्शन में। जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ और ऐसी खबरें देखते रहिए।